हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, Anil Deshmukh से जुड़ी एक बड़ी खबर है Supreme Court से, और बड़ी खबर ये है कि जैसा कि आप जानते हैं कि Anil Deshmukh नवंबर, पिछले साल नवंबर से ही जुडिशल कस्टडी में हैं, जेल में हैं, और उनका जो बेल एप्लीकेशन है वो हाई कोर्ट में, बॉम्बे हाई कोर्ट में बहुत दिनों से पेंडिंग है। तो करीब आठ महीने से वो जेल में हैं। तो इसी पर Supreme Court में उनके वकील कपिल सिब्बल ने एक पिटीशन डाला था और इसी पर Supreme Court में सुनवाई हुई थी और Supreme Court ने साफ-साफ कहा है बॉम्बे हाई कोर्ट को कि उनके बेल एप्लीकेशन पर इसी सप्ताह सुनवाई हो और उस पर डिसीजन लिया जाए। Supreme Court ने दोस्तों एक नाराज़गी भी दिखाई है कि इतने दिनों से एक आदमी का जो बेल पिटीशन है वो किस तरह से पेंडिंग हो सकता है। तो बॉम्बे हाई कोर्ट को Supreme Court ने कहा है कि आप एक सप्ताह के अंदर जल्दी से इसकी सुनवाई कीजिए और इस बेल एप्लीकेशन पर कोई भी आपका जो डिसीजन है उसे लीजिए। दोस्तों, एक बड़ी खबर है Anil Deshmukh को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि Anil Deshmukh को मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद उनकी जो बेल पिटीशन है, एप्लीकेशन थी, उसे रिजेक्ट किया था लोअर कोर्ट ने और उसके बाद उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट में उनकी बेल एप्लीकेशन की सुनवाई नहीं हो पा रही थी, इसीलिए मामला Supreme Court में गया था। दोस्तों, आप बनेगा मेरे चैनल से, जैसे से और खबर आएगी सुशांत सिंह राजपूत केस को लेकर मैं आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, बाय बाय।